कई अध्यनों में इस बात का जिक्र है कि सुभे किये गए ब्यायाम से ब्यक्ती खुद को तरोतादा और उर्जा से भरपूर महसूस करता है वहीं भी ससग्यों के अनुसार सुबह ब्यायाम करने से सारी रिक स्वास्ते के साथ साथ मानतिक स्वास्ते को भी काफी फायदे मिलते हैं तो आए आज की वीडियो में हम आपको कुछ आसान मोर्नी एक्सराइज के बारे में बताते हैं जो आपको कई स्वास्ते लाब प्रदान कर सकती है लेकिन वीडियो को सुरू करने से पहले मेरे एक चोटी से गुजारिस है कि अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक जरू करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं इस exercise को बिल्ली उट खिचाब व्यायम के नाम से भी जाना जाता है इस exercise को करने के लिए सबसे पहले अपने दोनों हातों को जमीन पर रख लें और अपने घुटनों को exercise मेट पर ले जाएं अब सास लेते हुए कमर को नीचे करें और गर्दन को उपर उठाएं कुछ सेकेंड इसी अवस्था में बने रहें इसके बाद सास छोड़ते हुए रीड की हड़ी को उपर उठाएं और गर्दन को नीचे जुकाएं इस अब्यास को एक से दो मिनट तक इसी तरह दोराते रहें फिर दीरे दीरे सामानिय हो जाएं नमबर टू पैदल चलना नियमित रूप से पार किया सडकों पर कुछ मिनट के लिए टहलना बिविन स्वास्ते लाब ब्रदान कर सकता है यह आपकी हड़ियों में ताकत और आपकी मास फेसियों में लचिलापन ला सकता है साथ ही है दिल को स्वस्त रखने और ब्लेड प्रेसर को नियंतित करने में भी काफी मद्दगार होता है यदि आप नियमित रूप से अपनी गती बढ़ाते हैं तभी आपको अच्छे प्रणाम मिल सकते हैं हाला कि इसका मतलब यह है नहीं है कि आप दोड़ोना सुरू कर दें आपको केवल सामाने रूप से पैदल चलना है और टहलना है लंज एक्सराइज पेरों के लिए काफी फाइदेमंद मानी जाती है यह जंग और बट के लिए बहुत फाइदेमंद होता है इस एक्सराइज को करने के लिए सबसे पहले जमीन पर सीधे खड़े होकर अपने दाहिने पेर को आगे की और ले जाएं और गुटनों को मोड़कर 90 डिगरी का कौन बनाएं अब बाएं पेर को पीछे की और सीधा करें और दोनों पेरों के बीच कम से कम 2-3 फिट की दूरी बनाए रखें कुछ सेकेंड इसी इस्थिति में रहने के बाद खुद को ऊपर के तरफ कूदें यह आपको सुरुआती इस्थिति में लाएगा इसे रेफ्स कहा जाता है इसी तरह दोनों पेरों को 12-15 रेफ्स करें जंपिंग जैक एक्सराइज जंपिंग जैक एक्सराइज करने के लिए सबसे पहले जमीन पर साबधन मुद्रा में खड़े हो जाएं फिर पैरों को अपने हिफ्स की चोड़ाई के बराबर खोल लें फिर कूदे और हातों को सिर के ऊपर ले जाते हुए जोड़ लें फिर से कूदे और हातों को नीचे ले जाएं और पैरों को आपस में चिपका लें कुछ सेकेंड बाद आप बापस अपनी प्रादाम्बिक इस्तिती में आ जाएं और इस किर्जा को बार बार दोराएं पुसप करने के लिए पेट के बल जमीन पर लेट जाएं दोनों हातों को अपने चेहरे के साइड में रखें एक बात का ध्यान लखें कि दोनों हातों और पेड़ों को फैला कर रखें इसके बाद पुसप करें इसके लिए अपने सरीर को मसल्स की मदद से उपर नीचे करें इस आसन में अपने पेड़ों, कमर और पूरे सरीर को एक सीध में रखें जब आप उसब करें तो अपनी छाती को जमिन से टच करें फिर एक सेकंड रुखें इसके बाद इसे फिर से दोहराएं तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसे आसान morning exercise जिनने अपना कर आप खुद को सारी लिग और मानतिक रूप से स्वस्ति बनाए रख सकते हैं ये morning exercise आपको कैसे लगे हमें कमेंट करके जरू बताना और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना खयार लखें जै हिन जै भारत कर दो